श्री लिंगराज मंदिर भारत के ओडिशा राज्य की राजधानी भुवनेश्वर में स्थित है। यह लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर के मुख्य प्रसिद्ध मंदिरों में से एक श्री लिंगराज मंदिर तथा भारत के प्राचीन मंदिरों में से एक यह प्रसिद्ध लिंगराज मंदिर है। सैकड़ों वर्षों से भुवनेश्वर में शैव संप्रदायों का यह मुख्य केंद्र रहा है। इस मंदिर परिसर में कुल 150 मंदिरें हैं जो कि अपने आप में एक अत्यधिक आकर्षक है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूं श्री लिंगराज मंदिर के दर्शन के बारे में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। हर हर महादेव।
तो hey guys, welcome back to my channel. मैं दीपक आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों फाइनली हम पहुंच चुके हैं उड़ीसा के भुवनेश्वर में स्थित श्री लिंगराज मंदिर में, और आप सबों के लिए मैं आज लिंगराज मंदिर का ये वीडियो लेके आया हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो पर बने रहे और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर। तो दोस्तों चलिए आइए इस लिंगराज मंदिर के बारे में संपूर्ण जानकारी लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, let's go.
Lingaraj मंदिर आने के लिए सबसे पहले आपको भुवनेश्वर आना पड़ेगा और भुवनेश्वर आने के लिए सारी सुविधा अवेलेबल है। आप फ्लाइट से भी आ सकते हैं, ट्रेन से भी आ सकते हैं और बाय रोड भी आ सकते हैं। भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन से लिंगराज मंदिर का डिस्टेंस है 4.8 किलोमीटर्स, जो कि बहुत ही सामने है। भुवनेश्वर एयरपोर्ट से 4.5 किलोमीटर्स डिस्टेंस है। आप यहां पर ऑटो बुक करके आ सकते हैं, कैब बुक करके भी आ सकते हैं। ये है लिंगराज मंदिर का मुख्य द्वार, जिसे सिंहोद्वार भी कहा जाता है। सारे श्रद्धालु और भक्तगण इसी द्वार से ही अंदर प्रवेश करते हैं। मंदिर परिसर के बाहर आपको पूजा सामग्री के सामान मिल जाएगी, प्रसाद मिल जाएंगी और मंदिर के अंदर भी आपको प्रसाद और पूजा सामग्री के सामान मिल जाती है। मुख्य द्वार के लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर जूता स्टैंड है, जहाँ पर आप अपने मोबाइल, बैग और जूता चप्पल आप यहाँ रख सकते हैं।
सर के सामने देख सकते हैं कितनी सुंदर से इस मंदिर परिसर को सजाया गया है और आज लोगों की काफी भीड़ है।
1100 शताब्दी मंदिर ତିନି ରାଜା କରିଥିଲେ, ଯଯାତି କେଶରୀ, ଅନନ୍ତ କେଶରୀ, ଲଲାଟାନ କେଶରୀ। ये भूमि बाहर भुवनेश्वर। वो मंदिर है 1100 शताब्दी का मंदिर है।
जी।
तो राजा बनाए थे जजाति केशरी, अनंत केशरी, ललाटान केशरी। वो भूमि से प्रकट हुए, गांव का नाम भुवनेश्वर। ये हरिहर महादेव है और शिव आधा शिव है आधा विष्णु भगवान है, इसीलिए हरिहर।
पंडित जी ने हमें बताया कि इस मंदिर का निर्माण सोमवंशी राजा ययाति केसरी ने 11वीं शताब्दी में इस मंदिर का निर्माण करवाया था। इस मंदिर प्रांगण में कुल 150 मंदिरें हैं, जो कि अपने आप में बहुत ही अत्यधिक आकर्षक है। मान्यताओं के अनुसार इस मंदिर को 12 ज्योतिर्लिंगों का राजा लिंगराज कहा जाता है। यह लिंगराज मंदिर भगवान त्रिभुवनेश्वर शिव को समर्पित है। भूमि से प्रकट हुए इसीलिए भुवनेश्वर कहा गया है। इस मंदिर में कुल 150 मंदिरें हैं और जिनमें से 108 शिवलिंग आपको अंदर देखने को मिलेंगे। हर हर महादेव। लिंगराज मंदिर के सामने ही आपको ये पवित्र कुंड दिख जाएगा। इस पवित्र कुंड का नाम है देवी पदहरा कुंड, जो कि धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बहुत ही पवित्र कुंड है। इस पवित्र कुंड में बहुत ही धार्मिक रिचुअल्स होते रहते हैं और शाम को यहाँ आरती भी होती है। इस पवित्र कुंड के चारों ओर आप देख सकते हैं बहुत सारे मंदिरें हैं। इन मंदिरों की संख्या पहले 108 हुआ करती थी और अभी वर्तमान में सिर्फ 68 ही बची हुई है। सभी मंदिरों के अंदर आपको शिवलिंग देखने को मिल जाएगी। आप वहां दर्शन कर सकते हैं और भगवान का आशीर्वाद ले सकते हैं। हर हर महादेव। लिंगराज मंदिर में हर साल अप्रैल के महीने में रथ यात्रा होती है। आप यहाँ देख सकते हैं आगामी अप्रैल में होने वाली रथ यात्रा की तैयारियां चल रही है और यहाँ रथ बनाया जा रहा है। ये मेरा सौभाग्य है कि मैं उसी समय आया जब यहाँ पर रथ बनाया जा रहा है। हर हर महादेव। आप देख सकते हैं इसी लकड़ी को छीलकर काटकर रथ बनाया जा रहा है।
तो दोस्तों ये रहा लिंगराज मंदिर का संपूर्ण दर्शन। I hope video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट करें हर हर महादेव। तो दोस्तों अभी नेक्स्ट वीडियो आने वाला है पूरी ब्लॉग, जो कि आप चैनल पर देख सकते हैं। अभी मैं यहाँ से पुरी जाने वाला हूँ और पुरी में सारी फेमस चीज़ों का ब्लॉग बनाने वाला हूँ। तो दोस्तों चैनल पर बने रहें और चैनल का सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट दमदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, हर हर महादेव।